और इस गलत सीन के बाद यार मुझे नहीं लगता मैं दुबारा उड़ने वाला हूं कभी इस गेम में मेरे से नहों पाएगा तो भाई लोग कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैग बैग दी वेलकम और स्वागत आपका एक भी राण नू गलत सीन से भरे पड़े पबजी तो मुबाइल गेम प्ले वीडियो में अब देखो ये अमेजिंग पार्ट में ये जो उड़ने वाली मसीन है इसमें क्या होता है जब भी कोई बंदा उड़ता यार उसे मजा टैप आजाता है वो हवाओ के मजे लेता है और चिडिया देखता है लेकिन जब मैं उड़ूंगा इसमें तो मेरे साथ सिर्फ एक चीज होती है वो है गलत सीन और मेरे साथ इतने सारे गलत सीन हो गए कि यार डर लगने लगता है आजकल चलने में भी डर लगने लगता है खेर आगे बंदे बैठे पड़ें तो मैं पहुँच जाता हूँ उनके मुह के सामने और इधर अमेजिंग पार्प में भी गिने चुने दो तीन बंदे आये होते हैं जिन में से एक को तो पकड़ लिया लेकिन इसका टीमेट कहीं पीछे की सैड है तो देखो यहां ठिपी भी लेता हूँ में थोड़ी देर और उसके बाद पीछे की साइड भगता हूँ क्योंकि आगे से भगके गया तो कौन कहां बैठा होगा यार पता भी नी चलेगा पेटी बन जाएगी खेर मैं इधर आता हूँ और आगे बन्दा होता है मेरे और इधर पे वैसे भी गिन चुन के यार तीन बन्दा है होते हैं और उन में से एक भाई का यार नेट ही दोका दे जाता है मतलब गंगुन उठाली भाई ने साइड में खड़ाया बन्दा लेकिन नेट नहीं चला है तो यार उसकी भी पेटी बना दी ये तीनों बन्दे लो भी जाएंगे खेर उतने में मैं इधार आता हूँ ये उड़ने वाली मसीन में बैटता हूँ और देखो मुझे कद्दू नहीं पता है यहाँ पे कौन किदर उतरा है मुझे बस एक ही चीज करनी है वो है गाड़ी का इंतेजाम क्योंगी देखो तीम किल करने से कद्दू कुछ नहीं होने वाला यार किल और केटी कैसे बढ़ेगी तो गाड़ी के इंतेजाम करने के लिए मैं रोड़ की तरफ निकल पड़ता हूँ और एक भगगी दिखती है मुझे और भगगी के पास जो होता है न बहुत गलाट होता है वाई लाटा है और इस गलत सीन के बाद यार मुझे नहीं लगता मैं दुबारा उड़ने वाला हूं कभी इस गेम में मेरे से नहीं पाएगा उड़के आया मैंने सोचा यार गाड़ी पड़ी है मस्त गाड़ी लूँगा अंदर रस करूँगा उतरते ही पता सलता है चार बंदे बैटे पड़े इधर पे और एक बंदा अभी भी जिन्दा है पीछे पे और मुझे लग रहा था यार ये बंदा पहले ही ठिल चुका है लेकिन मेरी डीपी में बस दस गोली बची थी और बस डेमेज दे पाए में खैर जो भी ओ ये चारो के चारो ठिल जाते हैं और ये तो अच्छा हुआ यार इन्हें पता नहीं चला कि मैं उड़ते वैया रहा हुँ नहीं तो यार हवा में पेटी बन जाती मैं नीचे उत्रा और धैड़ पैड चारो को पेल गया अब से यार समल के उड़ना पड़ेगा दिक्कते बहुत बढ़ जाती हैं कैर जो भी हो भाई लोग आगे जाएंगे और आगे जाके गलती से हैट सौट भी देखने को मिलेंगे लेकिन उससे पहले हम धेड़ पैड़ बात कर लेते हैं हमारे सपॉंसर की तो यार इस एप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एक्सपैट जिसके मदद से आप इसके अंदर कई सारे मिनी गेम्स खेल सकते हो और मिनी गेम्स खेल के पैसे अन कर सकते हो साथ ही साथ आपको इसमें 7000 रुपे तक का बोनस मिलेगा आपके फर्स डिपोजिट में तो हाँ यार अगर आपको इस सब चीज का सौक है तो आप इस एप को ट्राइ कर सकते हो इसके लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिल्कुल टोप में और अगर आप इस एप पे रजिस्टर करते हो तो हार मुझे इंश्ठा पे मैंसन जरूर कर देना रजिस्टर करने के बाद क्यूंकि हर दो दिन में एक लखी विनर को एक गूगल गिफ्ट कार्ड मिलेगा जिससे आप यूसी करीच सकते हो यहां सूपर चैट में पैसे बहा सकते हो कि इतनी गुली है और दो बंदे जैसे तैसे नौक करते यार मेरे कौन के बगल से गुली जाती है वो भी कार्डा इंटेट की गुली खैर इससे सिर्फ यही पता चलता है और कम से कम चार बंदे बैठे पड़े हैं यहां पे लेकिन उसके बाद भी रस करेंगे हैं और जहां तक मुझे लग रहा है यह चज्जे में जो बंदा चड़ा था यही भाई कार्डा इंटेट पटका रहे थे और यहां पे आर बंदे खतम होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं जिसको देखो वो बंदा नो को रहा है और पेटी मैंने किसी की भी नहीं बनाई है क्यार मैं यहाँ पर फटा फट धैर पैर उपर चड़ जाता हूँ क्यूंकि नीचे कहां से कौन पेल दे किसी को नहीं पता और उपर चड़ के न एक बेवकुफी कर बैठता हूँ मैं मैं नीचे गिर जाता हूँ बेवकुफो की तरह मैंने सोचा यार छत पे चड़ा हूँ टोप में चड़ा हूँ बिल्कुल पीक पाक करके पेल दूँगा इन्हें और यहने पता भी नहीं चलेगा जैसी पीक का बटन दबाया है यार मेरा बंदा जमीन के नीचे आ जाता है ख और यह जो ऐसे हिलने डुलने वाली में हरकत कर रहा था यार यह इसलिए कर रहा था ताकि मेरे टीमेट की पेटी ना बना दी जाए और बहुत दिनों बाद बहुत महीनों बाद ऐसा हुआ है कि यार किसी ने व्यसेस इस्तमाल किया है खतरना गन्यार देखो बंदे ने नो जो डी भी पटका रहा था यार उससे साफ पता चल जाता है कि यह जो सामने घर पड़े हैं इन महेंगे घरों पे बंदे बैठे पड़े हैं और हम अकेली नहीं होते यार इनको पेलने वाले कोई और भी बंदे होते हैं और वो बंदे चटके चटके नहीं पाड़ी के उपर स उससे मुझे AWM मिलती है अब गोलियां तमीज से बचा के चलाने के जगा में क्या करता हूँ जो भी बंदा भकतावा दिख रहा है उस पे अंधी फाइरिंग बोल देता हूँ अब देखो जब तक आप बंदा नोक नहीं करते तब तक यार अगर आप AWM चला रहे हो और डेमेज दे रहे हो तो उसे गोली की बरबादी ही कहेंगे खैर जो भी हो यहाँ पे दो-तिन बंदों को मैं बोडी सोट पेलता हूँ हना पेट पूर्ट ना जाने कहा कहा गोली पेली लेकिन कोई भी नौक नहीं हुआ और गोलियां बरबाद हो गई लेकिन हम भी ढीट यार जब तक कोई ठिलके नहीं देता तब तक पेलेंगे और देखो मेरे अपने इनर से चलने मतलब सको कौन सा कहां पे लगाए पता ही नहीं मुझे लोहा साइट खोल दी थे मैंने AWM की खेर मुझे आगे एक बंदा लेटा वा दिखता है और ये सौट मिस नहीं कर सकता मैं बिलकुल भी और यहां पे पता चलता है कि सामने दो सकोड के बंदे होते हैं जो बंदा लेटा था वो पता नहीं कौन सी टीम खाता लेकिन उसकी पेटी ज़रूर बन गए ये सीधा और अब बस घर पे बंदे बैठे पड़े हैं तो करना कहा है यार चलाओंगा दुबारा AWM और हमारे ये भाई पूरी चौड में मतलब दर नाम की कोई भी चीज नी थी भाई की आंखो में यार चट पे खड़ाये बंदा वो भी पीक पाक करके और नंगा क्यों खड़ा था यार मुझे नहीं पता वैसे गर्मी बहुत बढ़ चुकी यार खेलने में और वोईसुव कम होता ऐसा कि यार मैं AWM की गोली चलाओं और वो बरबाद ना हो खेर यहाँ पे मैं आता हूँ ये पहाड जैसे में रोकता हूँ और दुबारा से गोलिया बरबाद करने लग जाता हूँ अब देखो मैं इधर उधर भगता हूँ क्योंकि ये लोग भी कम चलाकनी होते ज और हमारे भाई पहले पूरी चोड में चट पे खड़े हो रखे थे और अब दूसरी बार जब मैं पास आ गया हमारे भाई पूरी चोड में चट पे लेटे पड़े हैं और दोनों बार गल्ती से हैट सोट लगता है भाई को खेर जो भी हो यहाँ पे मैं रस करता हूँ एक बंदा यहीं कहीं घर से गोली गोली चला रहोता है तो करना क्या है और देखो बिल्कुल अंधा प्रीपायर देते वे गोली बर्बाद करते वे घुशते हम अंदर और जैसा कि मैंने बोला यह थैयार प्रीपायर बहुत दूर की बात है इससे सिर्फ और सिर्फ गोली बर्बाद करना कहेंगे मतलब घर के अंदर घुशते टैम जितनी भी गोली थी हम दोनों भाई ने मिलके सारी गोलियां चला दी बाद में पता चलता है घर के अंदर बस एक नोग बंदा पड़ा है जो की छत पे बैठा हुआ है अभी भी खैर गोलिया बर्बाद होई चुकी है और यहां पे मुझे पता चल जाता है यार बंदा बख के नीचे कहीं जा चुका है और सामने वाले घर उसे भी फुटिश टैप आ रहे है इसका मतलब यहार एक से जादा बंदा यहां कहीं बैठा है खैर जो भी हो मुझे अभी बगल में जो सैक होता है सस्ता सा वहां अंदर से फुटिश टैप आते है बंदे के तो करना क्या यार नेट फेकनी की नाकाम कुछिस करता हूँ मैं यहाँ पे और क्यूंकि नेट मेरा सस्ता होता है हना कुक के नाम पे मैंने कदू कुछ नहीं किया उठाया थोड़ी देर हाथ में रखा और फेग दिया पत्थर की तरह तो बंदा भी नहीं ठिलता यार बाहर भग जाता है करना क्या यार अब गुसके पिलना पड़ेगा वहीं कहीं बैठा हुआ है वो अंदर यह अब देखो जो बाहर से भगते वाया या उसका मुझे नहीं पता लेकिन जो अंदर बैठा था ना इस सेके वो पूरी तयारी में था पेटिया बनाने की मतलब उसको भी पता था है यार हम दो बंदे हैं और दोनों गुस गए तो उसकी पेटी ज़रूर बनेगी तो भाई क्या करते हैं हमारे भाई पे पूरी गूलिया चलाते हैं लेकिन टैम पे मैं आता हूँ पीछे से और बंदे की सीधा पेटी बनाता हूँ और दूसरा बंदा बाहर से भकते बैता है और वो भी ढिल जाता है अब यहाँ पे इस टीम के हम तीन बंदे पेल चुके हैं और चोथा बंदा किधर गया और कहां पे कैम्प कर रहा है किसी को भी नहीं पता और यहाँ पे यह जो पेटी पड़ी है बाहर उसे लूटने की ला तब गलत सीन होंगे खैर यहां से हम निकली रहे होते कि इतने में ही एक पग्गी दिखती आगे से आते वे तो निकालता हूं मैं अपनी अमफूर और देखो जहां तक मेरा मानना है चलती गाड़ी में ठिलने मैयार बहुत ज़्यादा दुख होता है खास कर तब जब आप सोलो बंदे हो अकेले बंदे हो गाड़ी चला रहे हो और आप कुछ भी नहीं कर सकते बचने के लिए अगर आपके साथ है सब कभी हुआ है कि आप गाड़ी चला रहे हो अकेले बंदे हो पुरे चौड में गाड़ी चला रहे हो फिर आपके सामने एक पूरी सकोड आती है और आपको पीछा करके पेलती है तो मुझे कमेंट में ज़रू बताना क्योंकि मेरे साथ बहुत हुआ है गाड़ी रोकता हूँ मैं तो भी पेली देते हैं चार बंदों को ओपन में रुक के पेलने में बहुत दिक्कत होती है लेकिन कभी कभी किस्मत काम करती है और चारों की रस्ते में पेटी बन जाती है खैर जो भी हो उस बेचारे भाई को बग्गी में पेल दिया जाता है बैठे बैठे और भाई चाहके भी कुछ नहीं कर पाते इसलिए देखो यार अगर अकेले गाड़ी चला रहे हो या अपने टीमेट से अकेले गाड़ी लेके भग रहे हो कहीं पे तो यार ध्यान से करना क्योंकि मेरे जैसे डेट बन दे मिल गए अगर तो यार वो तब तक पिछा करेंगे जब तक आपकी पेटी ना बन जाए खैर उसके बाद मैं इधर पे आता हूँ और यहां पे आके आगे स्कौर्ड बैठी है अब ये तीन बंदे क्या कर रहे है यार मेरे समझ के पार है जाब तक मुझे लग रहा है ये दूर किसी और बंदे को पेल रहे है क्यारिन के मैं बिल्कुल बगल में आ चुका हूँ नीचे बैठ चुका हूँ और यहां से उपर नेट फेकने की कुछिस करता हूँ जिससे कुछ भी नहीं होगा अब जहां पे मैं हूँ वहां पे अगर एक बोट भी होता ना एक ऐसा बंदा भी होता जिसको आजी पबजी खेलने को मिला है यार वो भी नेट फेक के बंदे नोक कर देता इसकी मैं गारंटी देता हूँ सो परतीसत और ये मेरी समझ के भी पार है कि कैसे कैसे मैं ये नेट इतना सस्ता कर सकता हूँ कि उपर दो तिन बंदे बैठे हैं और कोई भी नीठी ला और हमेशा की तरह यार जब नेट से काम नी होता तो आखिर कार मेरी गने ही काम आती हैं तो देखो उपर धैड़ पैड़ पीक पाक करके दो बंदे नोक कर चुका हूँ और एक ही बंदा बाकी है और यहां उपर आके मुझे पता चलता है कि यार एक बंदा रिवाइब भी हो चुका है ये तीनो के तीनो बंदे यहीं पे बैठे होते भाई पूरी टोली बड़ी होती है इनकी पेटियां देखो भाई आपस में गिरी पड़ी हैं पेटियां और ये जो मैं उपर लेट के हरकत कर रहा हूँ नहीं ये लेट के ये दर्द मिटाओ गोलियां खाना इसे सिर्फ दो चीज कहते हैं मुर्खता और ढीटता मुझे अच्छे से बताए वहां पे लेट के कोई ना कोई कहीं से पेल जरूर सकता है और उसके बाद भी मैं वही अरकत करता हूँ खेर टाइम आते यार होस आजाता है हना अब तो नीचे आजाता हूँ मैं और देखो ये लोग उपर से किसी पे तो गोली चला रहे थे या तो ये गोली चला रहे थे या तो इनके अपने ही कुछने से थे इसलिए मैं इधर जाड़ी जूड़ी में देखता हूँ और एक बंदा दिख भी जाता है मुझे और अभी आखरी सरकाल आने में जन्मो जन्मो का टाइम बचा होता है उसके बाद भी हमारे भाई गनी जाड़ी में लेटे पड़े होते हैं और टेंसर मतलो आगे जाके बहुत सारे ऐसे जाड़ीों में चुपेवे लेटेवे बंदे देखने भी लेंगे और यार किसमत ऐसी चमकेगी कि हैट सौट भी लगेंगे गलती से खेर जो भी हो उपर में आता हूँ देखता हूँ कि यार बाकी बंदे कि इधर है उस बंदे की दो सीधा पेटी बनती है और वहाँ पे बाइक भी किसी ने छोड़ी होती है सही है यार मतलब बीच रस्ते में बाइक छोड़ दो और साप बन जाओ बहुत ही बढ़िया और और बंदे भी दिखते हैं मुझे और यहाँ पे तुमारा भाई फिर से काम पे लग जाता है हाँ वही गोलिया बरबाद करने का काम तो देखो मैं वो बंदा मेरे ख्याल से M4 चला रहा होता है मैं AWM चलाता हूँ और यार इतना खतरनाक चला है भाईने कि मुझे अंदर भगना पड़ा और देखो जादा देड़ तक मैं चट में रहे भी नहीं सकता क्योंकि हर किसी की नजर चट पर ही जाएगी चाहे वो साब बना हो चाहे जाड़ी में लेटा पड़ाओ दोनों ही की बात है खेर जो भी हो इस बार यार गोली बरबाद नहीं करूँगा मैं शायद और यहाँ पर मैं कुछ वोईस ओवर नहीं करने वाला था लेकिन यार हमारे भाई का फोन बज़रा है और मैं नहीं जाता मेरे को कोपी राइटी स्ट्राइक पर जाए और काफी सारी गोलिया बरबाद करने के बाद आखिर कार आखिर कार जाके मेरे हेट सोट लगना चालो होते है तो देखो बगल में एक साब बना था यार इन जाडियों में हमेशा कोई न कोई लेटा पड़ा जरूर होता है तो उस बन्दे की भी सीधा पे टीवनी और आगे एक छोटे वाले घर से जो घर के नाम पे एक मजाक है वहां से बन्दा दुबारा पीक करता है इस बार मेरे ख्याल से भाई बैरल चलाते हैं M76-62 लेकिन इस बार मेरा गलती से एट सोट लग जाता है और नौक वा बन्दा तो यार और भी बन्दे बैठे पड़े हैं उधर पे अब पहले मेरे सोटा हूँ यार इनके साथ ऐसे क्या गलत नसे हो गई कि ये रोड में अंधा बग रहे हैं उसके बाद मैं जोन देखता हूँ फिर पता चलता है यार जोन उन्हें धोका दे चुका है अब देखो जहां तक मुझे पता है जहां तक मैंने गेम खिला है जब भी मैं इस घर पे आता हूँ ना जादा तर टैम जोन यहीं पे बन जाता है दोका नहीं होता है याँपे और देखो वो बेचारों को भक्या आना पड़ रहा है क्योंकि गाड़ी के नाम पे भाई लोगों पे कुछ भी नहीं पड़ा है मेरे ख्याल से खैर जो भी हो उस पत्थर के पीछे दो बंदे बैठे पड़े हैं और देखो लेफ्ट साइड से भी गोलियां चल ली थी खैर उस प्राणी को मैं ढूलने ही वाला था लेकिन ये मुखडा दिखा देते हैं हमारे भाई तो तुक्के दुक्के में एक और गलती से एट सौट लग जाता है लेकिन दुबारा से रिवाइव दिया जाएगा खैर वो सब चुड़ायार इस प्राणी के मजे लोआ सब भाई को लगा यार हर कोई लेटता है हम जाड़ी में बैठेंगे और मस्त मज़े लेंगे वहां से खैर जो भी उसको सीधा एक गलती से एट सौट लगता है और उस बंदे की सीधा पेटी बनती है और यहां पर हमारे दोनों बंदे जान लगा के भगते हैं एक बंदे को तो रस्ते में पकड़ लेता हूँ और भाई की रस्ते में पेटी बन जाती है लेकिन हमारे दूसरे भाई वो दूसरे पत्थर पे आ चुके हैं तो करना क्या है यहीं पे रुकेंगे क्योंकि जोन अपने पी बन रहा है किसमत सही चल लिया भी और देखो एक बंदा राइट में था लेकिन लेफ्ट से कोई और गुली भी चला रहा था और बाद में पता चलता है वो भी इनी की टीम का है और यहां पे भी मेरा टीमेट यार पूरी जान लगा के कुछ अजीब सी आवाजे निकाल ला होता है तो हाँ यहां पे भी मुझे दुबारा वाइस ओवर करनी पड़ी खेर देखो इनके सीन देखो यहां पे ठीक है एक बंदा पूरा राइट में बैठा पड़ा है एक बंदा पूरा लेफ्ट में और बाद में पता चलता है दोनों भाई एक ही टीम के होते हैं और जो बंदा लेफ् और मेरी सस्ती सनाइपिंग और वो जो सस्ते नेट थे नहीं यार नेट के लिए क्यों कोई लाइक करेगा सस्ती सनाइपिंग और वो जो गलत सीन थे यार उसके लिए लाइक पेला मत भूला बिल्कुल ठोका पीटी गर के नीला टैप कर दो लाइक के बिटन को और अगर आप यहाँ पर नए हो तो यार करो तब इसक्राइब क्योंकि तुम्हारा भाई ऐसे गलत सीन वाले गेम प्ले और सस्ती कमेंटरी सस्ती सनाइपिंग के साथ डालता रहता है तो आज के वीडियो में इतना है भाई लोग यार जाते जाते एक एक्स वेट चेकाउट करना मत भूलना उसके लिंक कमेंट सेक्सियों में होगी बिल्कुल टोप में तो कल मिलते है यार बाई बाई झाल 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 झाल